बिरिंदर सहवाग ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया के सबसे बिस्पोटक ओपनिंग बल्लेवाजों मैं से एक रहे हैं आज भले ही ये खिलाड़ी क्रिकेट के मैदान पर नहीं दिखता लेकिन एक समय इनके बल्ले से चौके और छक्कों की बारिस होती थी 8 दिसंबर साल 2011 में उन्होंने एक ऐसी ही बिस्पोटक पारी खेली थी जिसकी बदौलत भारती टीम ने ना सिर्फ 400 से अधिक रनों का स्कोर खणा किया था बल्कि बेश्ट इंडीज के खिलाब गेंदबाजों की जम कर पिटाई की थी आज के इस वीडियो में हम आपको बीरिंद्र सहवा की एक ऐसी ही पारी के बारे में बताएंगे जिस पारी में उन्होंने सचिन तेंदूलकर के पहले दोहरे सतक का रिकौर्ड तोड़ा था उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें आठ दिसमबर साल 2011 में उन्होंने बेश्टिंडीच के खिलाब विस्पोटक पारी खेल कर सचिन तेंदूलकर का रिकौर्ड तोड़ दिया था इस बल्लेवाजी की बदौलत टीम इंडिया ने बंडे का अपना सबसे बड़ा स्कोर 418 रन बनाया था आठ दिसमबर 2011 में बीरिंद्र सहवाग ने ये बेश्पोटक पारी खेली थी और सचिन तेंदूलकर का रिकौर्ड तोड़ दिया था इस बल्लेवाजी की बदौलत टीम इंडिया ने बंडे का अपना सबसे बड़ा स्कोर भी खड़ा किया था टीम इंडिया ने इस मैच में 418 रन बनाये थे और अपने 5 विकेट खोए थे बीरिंद्र सहवाग ने 2011 में खेली गई अपनी इस पारी की बदौलत 2010 में सचिन तेंदूलकर के दौरा बनाये गए 200 रनों की पारी के रिकौर्ड को तोड़ा था आपको बता दे सचिन तेंदूलकर बन्डे क्रिकेट में पहला 12 सतक लगाने वाले बन्लेवाज थे उनका ये रिकौर्ड तोड़ कर बीरिंद्र सहवाग ने बन्डे की एक पारी में सबसे ज़़ादा रन बनाने का रिकौर्ड अपने नाम किया बीरिंद्र सहवाग ने बेस्ट इंडीज के खिलाब 149 गेंदों में 219 रन बनाए आपको बता दें इस मैच में पहले बल्ले बाजी करने का फैसला लिया था टीम इंडिया ने गोतम गंभीर और बीरिंद्र सहवाग ने सानदार पारियां खेली थी गोतम गंभीर ने 67 रन बनाए थे तो वही बीरिंद्र सहवाग ने 219 रनों की धमाकेदार पारी खेली सहवाग ने अपनी पारी में 7 छटके और 25 चौके जड़े थे इसी के साथ भारतिय टीम ने 418 रन का मजबूत स्कोर खड़ा किया था दोस्तो आपकी राय में कौन सा दोहरा सतक सबसे बहतरीन है रोहित सर्माग की 264 रनों की पारी या फिर बीरिंद्र सहवाग की 219 रनों की पारी आप अपनी राय नीचे कमेंट कर सकते हैं चैनल को सबस्क्राइब कीजिए जैसे कि हमारे वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएंगे और वीडियो को लाइक करना ना भूले